हेलो दोस्तों, जैसे कि आप लोग सब जानते हैं, आज देवउठनी एकादशी है और देवउठनी एकादशी के दिन ही तुलसी माता और शालिग्राम का विवाह होता है। श्री हरि का रूप है तुलसी माता के साथ जिनका विवाह होता है शालिग्राम। तो आइए बात करते हैं विवाह की विधि क्या है, कैसे उनका पूजन करना होता है। दोस्तों, ये पॉसिबल नहीं है कि हर कोई तुलसी माता का विवाह कर सके, क्योंकि हर एक पूजा की विधि विधान की अलग अलग प्रक्रियाएं होती हैं। मान लो अगर कोई मा-, तुलसी माता का विवाह ना कर पाए तो पूजन तो कम से कम अवश्य करे, उसका भी फल काफ़ी अच्छा मिलता है। तो थोड़ी सी विधि है, छोटी सी, मैं आपको बता रही हूँ, आप नोट कर लीजिए। अ, इसके लिए आपको जो है, जो हर घर में तुलसी माता होनी चाहिए और तुलसी माता का गमला होता है ज़्यादातर, उस गमले को आप, तुलसी माता को आप एक लाल वस्त्र पर स्थान दें, वहाँ पर रखें। उसके पहले सबसे सर्वप्रथम तुलसी माता को और शालिग्राम भगवान को स्नान करवाएं गंगा जल साथ मिलाकर। स्नान के पश्चात ही आप उसको, उन दोनों को स्थान दें, लाल वस्त्र पर माता का गमला रखें, या फिर अगर गमला नहीं है, जैसे भी आप घर में रखते हैं, वहाँ पर लाल कलर से पुताई करें या फिर वस्त्र लगाएं, उनके नीचे कम से कम लाल वस्त्र अवश्य होना चाहिए। उसके बाद कुछ लोग मंडप बनाते हैं गन्ने वगैरह से, लेकिन हर जगह मंडप बनाना पॉसिबल नहीं होता। फिर भी कम से कम कुछ बंधनवार फूल के आप ज़रूर लगाएं, या फिर आम के पत्ते भी लगा सकते हैं। उसके पश्चात माता तुलसी को कपड़ा अर्पण कीजिए, कोई वस्त्र अर्पण करें, कोई अगर घर में हो तो आप कलावा लगा सकते हैं माता के पास, या फिर चुनरी तो कम से कम अवश्य लगाएं। और कलावा शालिग्राम भगवान को उड़ाएं, पहना दें एज ए वस्त्र, वो इन्हें मंजूर कर लेते हैं। दूसरी बात, अगर आपके पास सामर्थ्य है तो माता तुलसी को उस दिन कोई चुनरी बड़ी सी या फिर साड़ी सूट भी आप उनको दक्षिणा में दे सकते हैं, या फिर दान कर सकते हैं उनके नाम से, पूजा में रख सकते हैं। इसके पश्चात दोस्तों वहाँ पे कुछ रंगोली बनाइए कलर से, ताकि माता का विवाह है, पूजा है, तो वहाँ पर थोड़ा सा माता को बैठना अच्छा लगे। रंगोली बनाइए, स्वास्तिक बनाइए, लाल वस्त्र पहनाइए और माता को वहाँ पर बिठाएं। और साथ में शालिग्राम को अलग से स्थान दे। अगर अलग से स्थान आप ना दे पाए तो माता तुलसी माता के साथ ही उनके गमले में ही शालिग्राम भगवान को आप बिठा सकते हैं। तो इसके पश्चात आप फूलों की माला अर्पित करें भगवान विष्णु को भी और तुलसी माता, सॉरी भगवान शालिग्राम को भी और तुलसी माता को भी। उन दोनों को अगर माला ना हो तो फूल अर्पित भी कर सकते हैं। सफ़ेद तिल अर्पित करने होते हैं। और हाँ दोस्तों, कभी भी इस पूजा में चावल का इस्तेमाल ना करें। श्रृंगार का सामान अर्पित कीजिए माता को, चूड़ी पहनाइए, बिंदिया होती है बिंदी दीजिए, सिंदूर का अर्पण कीजिए। अगर आप उनको ना चढ़ाएं तो उस स्थान पर रख दीजिए जहाँ पर आप पूजा कर रहे हैं, क्योंकि ये अच्छा होता है। माता का, माता का हम विवाह कर रहे हैं उस दिन, तो अर्पण करें तो माता को अच्छा लगता है।
और शालिग्राम के कपड़े भी आप उनको चढ़ा सकते हैं, कोई पैंट शर्ट अगर आपको देना हो एज ए दान आप कर सकते हैं। और कम से कम अगर आपका मन हो, सामर्थ्य हो तो पांच बर्तन भी आप तुलसी माता के विवाह पर अर्पण कर सकते हैं। सामर्थ्य के हिसाब से हर दान होता है, ये ज़बरदस्ती नहीं है ना ये कोई कंपलसरी है कि करने ही करने, वो अपना मन है कम से कम, लेकिन कम से कम एक चुनरी माता को अवश्य उड़ाएं। कोई छोटी सी चुनरी आती है प्रीपेयर मार्केट के अंदर जो दुर्गा पूजा में भी इस्तेमाल की जाती है, वो चुनरी या फिर कलावा माता को अर्पण अवश्य करें, उसका भी फल सौ गुना मिलता है। और पूजा सामग्री में धूप दीप की बत्तियां तो होती ही हैं, पंचमेवे का प्रसाद लगाना होता है, भोग लगाना होता है, फल का भोग लगा सकते हैं, मिश्री का भोग लगाइए, बताशे भी हो सकते हैं। और हाँ, आंवले का भोग लगाना अत्यंत आवश्यक और शुभ शुभ फलदायी माना जाता है। धूप दीप दिखाइए माता को, उनकी पूजा अर्चना कीजिए, ढोल नगाड़े बजाए जाते हैं, गीत भी गाए जाते हैं, तुलसी माता के गायन का विधि विधान होता है। और हाँ दोस्तों, इस दिन कम से कम 108 परिक्रमा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर आप 108 ना कर पाए तो 11 या इक्यावन या 7 या 5 भी आप कर सकते हैं तुलसी माता की परिक्रमा में। और हर घर में तुलसी माता के लिए इतना स्थान नहीं होता कि परिक्रमा कर सके, तो आप भले तुलसी माता का जो गमला है वो सामने रखा हो, तुलसी माता के सामने भी आप हाथ जोड़कर घूम सकते हैं, क्योंकि ये भी परिक्रमा में ही काउंट होता है, क्योंकि मन में तो माता तुलसी होती है उस टाइम, तो माता उसको मंजूर कर लेती है। और बाकी जो है आरती होती है विष्णु भगवान की, लक्ष्मी माता की और तुलसी माता की भी। और जो सामग्री होती है बाद में वो हमने चढ़ाई थी उसको दान करना होता है, और वस्त्र आदि को भी किसी पंडित को दक्षिणा देकर दान कीजिए। और हाँ दोस्तों, दक्षिणा जरूर रखिए इस पूजा पाठ में। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और सारी जानकारी आपको अच्छी भी लगी होगी, तो आप शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। धन्यवाद दोस्तों, राधे राधे।